हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Dr Rujuta Rajguru, gynaecologist, Akot district, Akola, Maharashtra से। आज हम बात करने वाले हैं कि MTP kit यानी कि Abortion करने के लिए जो पिल्स यानी कि गोलियां इस्तेमाल करते हैं, किट इस्तेमाल करते हैं, उसे कैसे यूज़ करते हैं, राइट। आपको वो किट कब यूज़ करना चाहिए, कितने हफ्ते तक ये किट, किट का या गोलियों का इस्तेमाल हम कर सकते हैं, ये आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ। बहुत से बार ये सवाल पूछा जाता है, बट ये जो वीडियो मैं बना रही हूँ या आपको बता रही हूँ, आपके सामने प्रेजेंट कर रही हूँ, ये सिर्फ आपके इन्फॉर्मेशन के लिए है, राइट। आप जहाँ कहीं पे भी हो और आपको अगर Abortion kit लेनी है तो वो आपको डॉक्टर्स एडवाइस यानी कि आपके गायनेकोलॉजिस्ट की एडवाइस से ही लेनी है, registered medical practitioner के हिसाब से ही लेनी है। I know कि ये गोलियां मार्केट में इजीली अवेलेबल है, एक्चुअली ये इजीली अवेलेबल नहीं होनी चाहिए, उसके लिए लाइसेंस ज़रूरी होता है उस केमिस्ट या ड्रगिस्ट या मेडिकल स्टोर के पास। सो ये विदाउट लाइसेंस ये अवेलेबल नहीं होती है और डॉक्टर्स के प्रिस्क्रिप्शन के सिवाय भी ये गोलियां नहीं देनी होती है। बट आपके पास ये है और आप लेने की सोच रहे हो तो इवन आप ये वीडियो देख लेते हो तो आपको सबसे पहले आपके गायनेकोलॉजिस्ट से मिलना है और ये तय कर लेना है कि ये गोलियां आपको लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए। ऐसा मैं क्यों कह रही हूँ ये मैंने आपको डिटेल में इस वीडियो में समझाया है कि आपको ऐसा क्यों करना है। सो, इस वीडियो को आपको एंड तक ज़रूर देखना है कि MTP kit आपको कैसा लेना है, इसे सही तरीके से समझने के लिए। अगर इस चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो इस चैनल को विद बेल बटन सब्सक्राइब करना न भूलें ताकि women health related authentic information आप तक जल्द से जल्द पहुंच पाए। सो, जो Abortion प्रोसेस है, इंडिया में Abortion 20 वीक्स तक किया जाता है, बट ये जो 20 वीक्स तक है ये हर इंस्टीट्यूट को या हर हॉस्पिटल को इसका परमिशन नहीं होता है, राइट। कुछ हॉस्पिटल्स में 12 वीक्स तक परमिशन होता है और 12 वीक्स टू 20 वीक्स तक के जो Abortion प्रोसेस होता है वो कुछ इंस्टीट्यूट या हॉस्पिटल्स को ही दिया गया है। सो, ये जो mtpills जो होता है ये अर्ली प्रेगनेंसी में ही अच्छे से काम करती है, जैसे कि 7 हफ्तों तक के यानी कि 49 डेज तक के जो आपका लास्ट मेंस्ट्रुअल पीरियड है वो डेट से, यानी कि जो आपकी माहवारी जब भी आपकी प्रीवियस मंथ में माहवारी आई है उसका फर्स्ट डे जब आपकी महीना स्टार्ट हुआ है वो डेट से लेके आपके अगर 7 हफ्ते हुए हैं, 49 डेज का है, तब तक के आप ये पिल ले सकते हो अगर आपको सक्सेसफुली अबॉर्ट करवाना है तो। बट ये ज़रूरी नहीं है कि 100% ये effective रहेगी, बिकॉज आप ये गोली कैसे ले रहे हो, कौन सी ब्रांड की ले रहे हो, किसके एडवाइस से ले रहे हो और आपने ये गोली किस तरीके से ली है, ये भी बहुत ज़्यादा मायने रखती है, राइट। सो जो अवेलेबल ब्रांड्स हैं मार्केट में वो बहुत सारे नाम से होते हैं, जैसे कि MTP kit, A care kit, then unwanted kit, right. ऐसे बहुत से ब्रांड्स हैं मार्केट में, बट कौन सी ब्रांड से आपको लेना चाहिए गोली ये मैं आपको नहीं बताऊंगी, क्योंकि हर एक ब्रांड सेम ही है, क्योंकि उसमें पांच गोलियां होती है। एक गोली जो होती है वो Mifepristone की होती है और चार जो गोलियां होती है वो Misoprostol की होती है। ये कैसे लेना है ये भी मैं आपको बताऊंगी, बट ये आपको विद डॉक्टर्स एडवाइस ही क्यों लेनी है, क्योंकि बहुत से बार ऐसा होता है कि आप डॉक्टर के पास जाते हो या आपको लगता है कि मुझे सिर्फ लास्ट फॉर एग्जांपल जनवरी महीने में मुझे पाँच तारीख को महीना आया था और अभी फरवरी महीने की पंद्रह तारीख है, राइट, दस दिन ऊपर हो गए हैं। पाँच फरवरी को मेरा महीना आना चाहिए था बट पंद्रह फरवरी हो गई है, सिर्फ दस दिन ऊपर है और आ, मुझे लगता है कि मुझे ये किट लेनी चाहिए। बट डॉक्टर के पास आप जब भी जाते हो तो आपको गायनेकोलॉजिस्ट जो होती है, स्त्री रोग तज्ञ जो होती है, वो आपको हरदम सोनोग्राफी करने के लिए कहती है, राइट। वो इसलिए कि सबसे पहले ये कंफर्म होना ज़रूरी होता है कि प्रेगनेंसी इंट्रा यूट्राइन है या एक्स्ट्रा यूट्राइन है, यानी कि कहीं एक्टॉपिक प्रेगनेंसी तो नहीं है, कहीं फैलोपियन ट्यूब में तो प्रेगनेंसी नहीं है। ये कंफर्म करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बहुत से बार पेशेंट्स ऐसे हड़बड़ी में केमिस्ट से या मेडिकल स्टोर से गोलियां ले लेते हैं और फिर कहते हैं कि मैम मुझे थोड़ी सी ही ब्लीडिंग हुई है, शायद से Abortion हुआ है या कुछ भी ब्लीडिंग नहीं हुई है, तो मुझे अभी क्या करना चाहिए। और फिर बाद में जब हम सोनोग्राफी करते हैं तो वो एक्टॉपिक प्रेगनेंसी होती है और उसके लिए उन्हें ऑपरेटिव लगता है, यानी कि ऑपरेशन करना पड़ता है वो प्रेगनेंसी निकालने के लिए। सो, सबसे पहले आपको सोनोग्राफी से कंफर्म कर लेना है कि प्रेगनेंसी इंट्रायूट्राइन है या नहीं। देन सेकेंड थिंग, ये कितने हफ्तों की प्रेगनेंसी है। हमें तो लग रही है कि पाँच जनवरी को हमारा महीना आया था, अभी पंद्रह फरवरी तक नहीं आया है, प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव आया है, तो शायद दस दिन ही ऊपर हुए हैं। बट एक्चुअली जो जनवरी महीने में आपका महीना आया था तब भी आपको प्रेगनेंसी थी, बट जनवरी महीने में आपको बहुत ही कम ब्लीडिंग गया, शायद एक दिन या दो या तीन दिन बहुत ही हल्का सा ब्लीडिंग या सिर्फ एक पैड आपको ब्लीडिंग गया। तो ये जो ब्लीडिंग जनवरी महीने में आपको हुआ था, उसके पहले जब आपको दिसंबर महीने में महीना आया था, उसके बाद में आपको प्रेगनेंसी ठहर गई और जनवरी महीने में ये जो ब्लीडिंग था ये इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग था, ना कि आपकी रेगुलर माहवारी, आपके रेगुलर मेंसेस ये नहीं थे। ये बहुत से पेशेंट्स को ये बात पता नहीं होती है, मेडिकल स्टोर या केमिस्ट को भी ये बात नहीं पता होती है। आप मेडिकल स्टोर पर चले जाते हैं और कहते हो कि बस मेरे दस दिन ऊपर हो गए हैं तो मुझे गोलियां दे दीजिए, वो भी आपको गोलियां दे देते हैं because they are not expert. आपने जो उनको जानकारी दी है उसके हिसाब से उन्होंने गोलियां दी और आपने वो गोलियां खाई, बट आपकी प्रेगनेंसी ऑलरेडी ज़्यादा दिन की हो चुकी थी तो वो गोलियों से नहीं गिरेगा, आपको कंटिन्यूसली ब्लीडिंग शुरू रहेगा या क्लॉट्स पास हो गए।
और आपको लगेगा कि ये अभी इनकम्प्लीट Abortion क्यों हो गया है, जबकि सिर्फ 10 दिन मेरे ऊपर हो गए थे, बल्कि एक्चुअल कंडीशन ये है कि आपके ज़्यादा दिन ऊपर हो गए थे, इसलिए वो गोलियां काम नहीं कर रही है। So take home message is, कभी भी आपको प्रेगनेंसी किट भी लेनी है, Abortion kit लेनी है, एबॉर्शन पिल्स ले, अगर लेनी है तो आपको सोनोग्राफी करवाना मस्ट है या ज़रूर करवानी चाहिए कि एग्जैक्ट इंट्रायूटेराइन प्रेगनेंसी है या नहीं, या फिर कितने हफ्तों की प्रेगनेंसी है, राइट। सेकेंड थिंग, ये जो किट होती है इसमें 5 गोलियां होती है। एक गोली होती है मे-, मेफेप्रिस्टोन जो 200 मिलीग्राम की होती है, और बाकी की जो 4 गोलियां होती है वो होती है मीजोप्रोस्टॉल की, और एक मीजोप्रोस्टॉल की गोली 200 माइक्रोग्राम की होती है, राइट। सो टोटल ये 4 गोलियां मिलकर 800 माइक्रोग्राम मीजोप्रोस्टॉल आपको प्रेगनेंसी अबॉर्ट करने के लिए लेनी होती है। सो, इसका कॉम्पोजिशन तो मैंने बता दिया कि एक्चुअली इसमें क्या कॉम्पोजिशन होता है इन गोलियों में। तो अब इसे हमें कैसी लेनी चाहिए? तो फर्स्ट जो गोली होती है मेफेप्रिस्टोन, वो डे 1 को लेनी होती है। फॉर एग्जांपल ऑन फिफ्टींथ फरवरी को आपने फर्स्ट मेफेप्रिस्टोन की गोली ली है सुबह 7 बजे या 8 बजे, राइट। सुबह मॉर्निंग में लेनी चाहिए ये गोलियां 10 बजे के पहले, क्योंकि जो नेक्स्ट डोज होता है वो 48 आवर्स बाद लेना होता है, राइट। 48 घंटे बाद ये जो मिसोप्रोस्टॉल की 4 गोलियां होती है वो लेनी होती है। इसलिए अगर आप पहले दिन ही मेफेप्रिस्टोन की गोली अगर शाम में या रात में ले लोगे तो ये जो मिसोप्रोस्टॉल का 48 आवर्स जो है वो आपके सेवनटीन्थ फरवरी को शाम में आ जाएगा, राइट। अगर शाम में आपने मेफेप्रिस्टोन 7 बजे ली है तो शाम में आपको मिसोप्रोस्टॉल लेनी पड़ेगी, तो उसकी वजह से रात में आपको ब्लीडिंग शुरू हो जाएगा, जो कि ऐसा नहीं होना चाहिए, राइट। सो इसीलिए जनरली आप जब भी किट, अ, लेते हो तो उसे मॉर्निंग आवर्स में 10, 11 या 12 बजे तक ले लेना चाहिए मेफेप्रिस्टोन का फर्स्ट डोज। देन 48 घंटे बाद मिसोप्रोस्टॉल का जो डोज होता है वो हर डॉक्टर टू डॉक्टर डिफर होता है। आपके गायनेकोलॉजिस्ट आपको क्या प्रिस्क्राइब करते हैं आप उसके हिसाब से लीजिए, क्योंकि उनका एक्सपीरियंस क्या कहता है इसके बारे में उसके हिसाब से वो आपको देंगे। बट मेरा एक्सपीरियंस ऐसा है कि ये जो गोलियां होती है एक्चुअली मिसोप्रोस्टॉल की गोलियां जो होती है वो ओरली यानी कि पानी के साथ भी ले सकते हैं, या सबलिंगुअल, सबलिंगुअल मतलब ज़बान के नीचे रख के, टंग के नीचे रख के उसको एब्सॉर्ब कर लिया जाता है और उसका इफेक्ट बहुत जल्दी आता है। तो अगर आप ज़बान के नीचे रख के उसे चूस, उसको चूस लेते हैं तो वो डायरेक्टली आपके ब्लड में एब्सॉर्ब हो जाएगी, राइट। इवन उसके बाद में आपको अगर उल्टी भी हो गई, अगर उसमें तुरंत अगर गोली नहीं गिरती है तो वो effective रहेगी, बट अगर, अगर गिरती है तो effective नहीं रहेगी। बट अगर वो गोली तुरंत नहीं गिरती है, थोड़ी देर बाद अगर आपको उल्टी हो जाती है तो भी वो ब्लड में एब्सॉर्ब हो जाएगी। सो, वापस से मैं आपको बताती हूँ कि डे 1 को यानी कि फॉर एग्जांपल आपने फिफ्टींथ फरवरी को सुबह नौ बजे ये मिफेप्रिस्टोन लिया है तो 48 घंटे बाद यानी कि सेवनटीन्थ ऑफ फेब को आपको सुबह नौ बजे चार मिजोप्रोस्टॉल के टैबलेट आधी घंटे के गैप से लेने हैं। मतलब सुबह नौ बजे दो मैंने ज़बान के नीचे रख दी और आधी घंटे बाद दो और गोलियां ज़बान के नीचे आपको रखनी है, राइट। सो अब हर एक डॉक्टर्स का प्रिस्क्राइब करने का तरीका अलग होता है, बट इससे सक्सेस रेट काफ़ी होता है, ऐसा मेरा एक्सपीरियंस है। सो, बार बार मैं आपको वीडियो में ये बताने की कोशिश कर रही हूँ कि ये जो गोलियाँ होती है ये आपको विद डॉक्टर्स एडवाइस ही लेनी है, क्योंकि ये गोलियों के साइड इफ़ेक्ट्स भी काफ़ी होते हैं। मिजोप्रोस्टॉल के साइड इफ़ेक्ट्स भी काफ़ी होंगे क्योंकि इससे आपको नौशिया, वॉमिटिंग हो सकता है। सो अगर आप अस्पताल में हो, अंडर डॉक्टर्स एडवाइस आप ले रहे हो, तो डॉक्टर्स आपका ये सब चीज़ मैनेज करेंगे। आपको हेडेक हो सकता है, सीवियर सीवियर एब्डोमिनल पेन आपको होगा, क्रैम्प्स होगा, या आप हेवी ब्लीडिंग भी कुछ देर के लिए हो सकती है। या अगर ज़्यादा देर के लिए बहुत ज़्यादा हेवी ब्लीडिंग हो रही है या पानी की तरह खून बह रहा है तो आपको तुरंत आपके डॉक्टर से मिलना चाहिए। या फिर मिजोप्रोस्टॉल की गोलियों से फीवर यानी कि बुखार आपको आ सकता है, ठंड लग सकती है, फीवर विद चिल्स बहुत ही कॉमन है अगर आप मिजोप्रोस्टॉल लेते हो तो पेशेंट को इतना शिवरिंग कभी-कभी हो जाता है कि एक दो रज़ाई लेनी पड़ती है। तो मुझे बताने का इंटेंशन यही है कि आपको ये गोलियां विदाउट डॉक्टर्स प्रिस्क्रिप्शन, गायनेकोलॉजिस्ट के प्रिस्क्रिप्शन के अलावा आपको ये गोलियां नहीं लेनी चाहिए। देन ये किट लेने के बाद में आपके डॉक्टर आपको बहुत से बार टेन टू फिफ्टीन डेज बाद आपका Abortion पूरी तरीके से Complete हुआ है या नहीं ये भी कंफर्म करवाते हैं। सो फिफ्टीन डेज बाद जब भी आपकी ब्लीडिंग रुक जाती है उसके फिफ्टीन डेज बाद आपको सोनोग्राफी करके यानी कि अल्ट्रासाउंड करके ये कंफर्म कर लेना चाहिए कि आपका Abortion Complete हुआ है या नहीं। सो, ये जो Abortion kit होती है बहुत से बार कपल्स इसे रिपीटेडली यूज़ करते हैं, तो ये चीज़ आपको बिल्कुल नहीं करनी है क्योंकि इसके अंदर हार्मोन्स होते हैं, ये आपके पीरियड्स में गड़बड़ी ला सकते हैं, आपके पूरे बॉडी का हार्मोनल डिस्टर्बेंसेस हो, डिस्टर्बेंस हो सकता है। सो ये आपको एज अ रेगुलर हैबिट करके नहीं लेनी चाहिए, आपको कोई सेफ कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड अपनाना चाहिए आपके गायनेकोलॉजिस्ट से मिलकर। So I hope this information was useful to you. अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी है तो आपके फ्रेंड्स और रिलेटिव्स में भी इसे ज़रूर शेयर कीजिए। Thank you.